एक अपार्टमेंट के दरवाजे के बाहर अखबार और दूध के पैकेट तीन दिनों से इकट्ठा होते जा रहे थे। दरवाजे पर ना ताला डला था और ना ही अंदर से पिछले तीन दिनों से कोई बाहर निकला। जब पड़ोसी इकट्ठा हुए तो उन्हें संदेह हुआ। दरवाजे के पास गए तो सड़न की बदबू से ज्यादा देर वहां रुक नहीं सके। स्थिति संदिग्ध थी तो पड़ोसियों ने पुलिस को कॉल कर जानकारी दी। पुलिस पहुंची, दरवाजा खटखटाया तो कोई जवाब नहीं मिला और फिर जब दरवाजा तोड़कर पुलिस अंदर पहुंची तो रोंगटे खड़े कर देने वाला मंजर आंखों के सामने था। नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको जिस इंसान के बारे में इस वीडियो में बता रहे हैं वह अपने समय की bollywood की एक मशहूर अदाकारा थी, जिसने हर शोहरत और बुलंदी हासिल तो की, मगर जिंदगी अधूरी ही रह गई। पूरी वीडियो देखने से पहले चैनल को भी सब्सक्राइब करते चले। अपने ज़माने की सबसे खूबसूरत और पॉपुलर एक्ट्रेस parveen babi की लाश बिस्तर पर पड़ी थी, लेकिन पहचानने लायक नहीं थी। शरीर सड़ रहा था और कमरे में इतनी दुर्गंध थी कि कोई सांस नहीं ले पा रहा था। कमरा पूरी तरह बेतरतीब था और बिस्तर के पास एक व्हीलचेयर पड़ी थी। parveen babi की मौत उनकी लाश मिलने के बहत्तर घंटे पहले ही हो चुकी थी। ना कोई रिश्तेदार था, ना दोस्त, ना कोई खबर लेने वाला। parveen babi के शव को पोस्टमार्टम के लिए मुंबई के कूपर अस्पताल ले जाया गया। रिपोर्ट में उनके शरीर में खाने का एक कतरा भी नहीं मिला था। parveen babi कई दिनों से भूखी थीं, लेकिन उनके शरीर में अल्कोहल मिला था। रिपोर्ट में सामने आया कि परवीन ने मरने से माइनस चार दिन पहले तक कुछ खाया नहीं था। भूख से ही उनके शरीर के कई अंग काम करना बंद कर चुके थे। परवीन के शरीर में सबसे ज़्यादा सड़न उनके पैर में थी। पैर की उंगलियां काली पड़ चुकी थीं। गैंग्रीन का कारण उनकी हाई शुगर थी। पैर सड़ने के कारण parveen babi शायद चल नहीं पाती थी। यही कारण था कि उनके बिस्तर के पास एक व्हीलचेयर मिली थी। तेईस जनवरी 2005 कूपर अस्पताल में parveen babi का पोस्टमार्टम हो चुका था, लेकिन कोई रिश्तेदार उनके शव को क्लेम करने अस्पताल नहीं पहुंचा। लाश मिले दो दिन हो चुके थे, लेकिन फिर भी कोई खबर लेने नहीं पहुंचा। आखिरकार फिल्म मेकर महेश भट्ट उनका शव लेने अस्पताल पहुंचे, जो एक समय परवीन की मानसिक स्थिति बिगड़ने के बावजूद उनके लिए अपना परिवार छोड़ आए थे। महेश ने ही परवीन के अंतिम संस्कार का बंदोबस्त किया। मौत से चंद महीनों पहले परवीन क्रिश्चियन हो चुकी थीं और उनकी ख्वाहिश थी कि उनका अंतिम संस्कार क्रिश्चियन रीति रिवाजों से हो, लेकिन उनके मुस्लिम रिश्तेदारों ने इसका विरोध किया और उन्हें मुस्लिम रीति रिवाजों से जुहू के सांताक्रूज कब्रिस्तान में दफनाया गया। सत्तर माइनस अस्सी के दशक की सबसे खूबसूरत और ग्लैमरस एक्ट्रेस समझी जाने वाली parveen babi के लाखों चाहने वाले रहे। ये पहली bollywood स्टार थीं जिन्हें इंटरनेशनल टाइम मैगजीन के कवर पेज पर जगह मिली थी। अमर अकबर एंथनी, शान, नमक हलाल, कालिया जैसी दर्जनों बेहतरीन फिल्मों में नजर आई परवीन की आखिर इतनी दर्दनाक स्थिति में मौत कैसे हुई? वजह थी एक लाइलाज बीमारी पैरानॉइड सिजोफ्रेनिया, जिससे Parveen amitabh bachchan, Bill Clinton, Prince Charles, John F Kennedy तक को अपनी जान का दुश्मन समझने लगी थी।
कई बार तो ऐसा भी हुआ जब चलती शूटिंग के दौरान परवीन ने अमिताभ पर जान लेने की कोशिश करने के संगीन आरोप लगाए और फिर कभी अचानक सेट से गायब हो गईं। parveen babi की जिंदगी की कहानी शुरुआत में परीक्षा जैसी रही, लेकिन फिर जब बिगड़ी तो हर किसी ने उनका तमाशा बनते देखा। महेश भट्ट, डैनी डेंजोंगपा, कबीर बेदी इनकी जिंदगी की किताब का खूबसूरत पन्ना रहे जरूर, लेकिन परवीन ने उनसे भी दूरी बना ली। 4 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को जूनागढ़, गुजरात में parveen babi का जन्म वली मोहम्मद खान के घर हुआ। ये पश्तून के बाबी ट्राइब से थे, जो जूनागढ़ के नवाबों के खानदान से ताल्लुक़ रखते थे। परवीन का जन्म उनके पेरेंट्स की शादी के चौदह साल बाद हुआ। महज पाँच साल की उम्र में उनके पिता का निधन हो गया। अहमदाबाद से पढ़ाई पूरी करने के बाद परवीन ने मॉडलिंग शुरू की। कॉलेज के दिनों से ही बोल्ड परवीन सिगरेट पिया करती थीं। एक दिन कश लगाती हुई परवीन पर फिल्म मेकर बी आर इशारा की नज़र पड़ी और उन्होंने परवीन को हीरोइन बनाने की ठान ली। साल उन्नीस सौ तिरासी में परवीन एक फिल्म की शूटिंग करते हुए अचानक सेट से गायब हो गईं। न उन्होंने किसी को जानकारी दी और न ही किसी को कोई खबर थी। इस दौरान खबरें उड़ी कि परवीन पर अंडरवर्ल्ड के लोगों की नज़र थी, जिन्होंने उन्हें गायब कर दिया। एक्ट्रेस की कई फिल्में उनकी नामौजूदगी में ही रिलीज हो गईं। छह साल बाद परवीन ने मुंबई वापस आकर सफाई दी कि उन्होंने अध्यात्म के लिए इंडस्ट्री छोड़ी थी। उन्नीस सौ नवासी में parveen babi मुंबई आ गईं। इसी बीच खबरें सामने आईं कि parveen babi को पैरानॉइड सिजोफ्रेनिया नाम की गंभीर बीमारी है, लेकिन हर बार पूछे जाने पर उन्होंने इससे इनकार कर दिया। परवीन ने बीमारी के जवाब में कहा कि इंडस्ट्री के लोग उन्हें जानबूझकर पागल करार दे रहे हैं। परवीन के अजीबो-गरीब बयानों के चलते फिल्म इंडस्ट्री के लोग, उनके दोस्त उनसे दूरी बनाने लगे। parveen babi का इंडस्ट्री में पहला अफेयर डैनी डेंजोंगपा से रहा। दोनों का रिश्ता करीब चार साल तक चला। परवीन कबीर बेदी के साथ भी रिलेशन में रहीं, लेकिन ये रिश्ता ज़्यादा दिनों तक नहीं चला। कबीर बेदी से ब्रेकअप के बाद परवीन की मुलाकात महेश भट्ट से हुई, जो पहले से शादीशुदा थे। महेश उस समय इंडस्ट्री में स्ट्रगल कर रहे थे, जबकि parveen babi इंडस्ट्री में एक जाना माना नाम थीं। parveen babi और महेश भट्ट की नज़दीकियों के चलते महेश की शादीशुदा जिंदगी में दिक्कतें आने लगीं, लेकिन फिर भी उन्होंने परवीन को तवज्जो दी। parveen babi की मौत के बाद महेश भट्ट ने फिल्मफेयर मैगजीन को दिए एक इंटरव्यू में कहा था, हमारा रिश्ता उन्नीस सौ सतहत्तर में शुरू हुआ था, जब परवीन अमर अकबर एंथनी और काला पत्थर की शूटिंग कर रही थीं। हम साथ रहने लगे थे, लेकिन एक दिन अचानक बुरी कहानी शुरू हो गई। उन्नीस सौ उन्यासी की शाम मैं उसके घर पहुंचा तो देखा कि उनकी बुजुर्ग मां जमाल बाबी कॉरिडोर में सहमी हुई खड़ी हैं। उन्होंने फुसफुसा कर कहा, देखो परवीन को क्या हुआ। मैं अंदर गया तो देखा कि ड्रेसिंग टेबल पर लाइन से परफ्यूम की बोतलें रखी हुई हैं और परवीन फिल्म कॉस्ट्यूम में पलंग और दीवार के बीच दुबकी बैठी थी। वो कांप रही थी और उसके हाथ में एक चाकू था। मैंने उससे पूछा कि क्या कर रही हो, तो उसने शांत करवाते हुए धीमी आवाज़ में कहा, शशश, बात मत करो। इस कमरे में जासूसी करने वाले लोगों ने डिवाइस लगा दी है।
वो मुझे मारने की कोशिश कर रहे हैं। वो मुझ पर झूमर गिराने की कोशिश कर रहे हैं। वो मेरा हाथ पकड़कर मुझे बाहर ले आई। उसकी माँ निराशा के साथ मुझे देख रही थीं। उनकी आंखें बता रही थीं कि ऐसा पहली बार नहीं हुआ है। परवीन की ऐसी हालत देख महेश समझ चुके थे कि उनकी हालत बिगड़ती जा रही है और उन्हें इसके इलाज की सख्त ज़रूरत है। महेश परवीन को लेकर कई नामी डॉक्टर्स के पास गए। पहले तो परवीन को मेडिसिन से ट्रीट करने की कोशिश की गई, लेकिन उससे बात नहीं बनी तो डॉक्टर्स ने उन्हें शॉक थेरेपी देने को कहा, लेकिन महेश भट्ट इसके खिलाफ थे। वहीं इंडस्ट्री से जुड़े दूसरे लोग चाहते थे कि परवीन को शॉक दिया जाए। महेश ने फिल्मफेयर को दिए एक इंटरव्यू में कहा, परवीन की हालत बिगड़ती जा रही थी। कभी वो कहती थी कि एयर कंडीशनर में इलेक्ट्रिक चिप है, जिससे उन्हें पूरा एयर कंडीशनर खोलकर दिखाया जाता था। एक दिन हम एक दोस्त यू जी कृष्णमूर्ति से मिलकर लौट रहे थे, जो एक फिलोसोफर भी हैं। परवीन ने रास्ते में चिल्लाना शुरू कर दिया कि कार में बॉम्ब है और मुझे बॉम्ब का अलार्म सुनाई दे रहा है। ये कहते ही परवीन चलती कार से उतरने की कोशिश करने लगी। रास्ते में लोगों को लग रहा था कि परवीन और मेरी लड़ाई हो रही है। जैसे तैसे मैंने उसे टैक्सी से घर पहुंचाया। मेरे डॉक्टर दोस्त ने मुझे सलाह दी कि कंडीशन बिगड़ने से पहले मैं परवीन को स्टारडम और लोगों से दूर ले जाऊं। मैं उन्नीस सौ उन्यासी में परवीन को लेकर बॉम्बे से बेंगलोर शिफ्ट हो गया। बेंगलोर जाने के बाद डॉक्टर ने सलाह दी कि मेरी वजह से भी परवीन की हालत ठीक नहीं हो पा रही है, लिहाजा मैंने उसे छोड़ दिया और मैं अपनी पत्नी के पास लौट गया। इसके बावजूद मैं लगातार उसके और डॉक्टर के संपर्क में रहकर मदद करता रहा। साल उन्नीस सौ चौरासी में parveen babi को न्यूयॉर्क एयरपोर्ट पर पुलिस ने पकड़कर पागलखाने में बंद करवा दिया। परवीन एयरपोर्ट पर अजीब बर्ताव कर रही थीं। जब सिक्योरिटी स्टाफ ने उनसे पूछताछ की तो वो अपनी पहचान नहीं बता सकीं। उन्हें हथकड़ियां पहनाकर पागलों के साथ बंद कर दिया गया। इस बात की खबर मिलने के बाद जैसे ही इंडियन काउंसिल के लोग उनके पास पहुंचे तो परवीन मुस्कुराने लगीं, मानो कि कुछ हुआ ही न हो। साल उन्नीस सौ अट्ठासी में शान फिल्म के टाइटल सॉन्ग की शूटिंग के दौरान परवीन ने अचानक शूटिंग रुकवा दी। उन्होंने जान के खतरे के डर से सेट पर लगे झूमर के नीचे खड़े होने से इनकार कर दिया। परवीन ने को स्टार amitabh bachchan पर आरोप लगाया कि वो उनके ऊपर झूमर गिराकर जान लेना चाहते हैं। परवीन के ये संगीन आरोप सुनकर हर कोई हैरान था, लेकिन उनकी मानसिक स्थिति किसी से छिपी नहीं थी। शूटिंग रुक गई और परवीन घर चली गईं। साल उन्नीस सौ नवासी में एक फिल्म मैगजीन को दिए इंटरव्यू में परवीन ने कहा, amitabh bachchan super international gangster हैं। वो मेरी जान के पीछे हैं। उनके गुंडों ने मुझे किडनैप किया और एक आइलैंड में रखा, जहां उन्होंने सर्जरी कर मेरे कान के नीचे एक ट्रांसमिटेड चिप लगाई है। इस इंटरव्यू के साथ परवीन की तस्वीर आई जिसमें उनके कान के नीचे कट था। परवीन ने Bill Clinton, Prince Charles, US government, BJP government, amitabh bachchan समेत कई नामी लोगों के खिलाफ केस फाइल किया। परवीन का कहना था कि ये लोग उनकी जान लेना चाहते हैं।
कोर्ट ने सबूतों की कमी के चलते केस बंद कर दिया। परवीन को लोगों ने सिरफिरा समझना शुरू कर दिया और उनसे दूरियां बना लीं। परवीन अपने मुंबई स्थित पेंट हाउस में अकेले रहने लगीं। उन्होंने लोगों से मिलना बंद कर दिया। उन्नीस सौ तिरानवे सीरियल बम ब्लास्ट मामले में 2002 में parveen babi ने एक एफिडेविट फाइल कर कहा था कि उनके पास संजय दत्त के खिलाफ पुख्ता सबूत हैं। उन्हें सुनवाई के लिए कोर्ट बुलाया गया, लेकिन वो पहुंची ही नहीं। बाद में उन्होंने कहा कि अगर मैं आती तो वो लोग मुझे मार देते। महेश ने इंटरव्यू में बताया, वो 22 जनवरी 2005 का दिन था जब मैं एयरपोर्ट पर था। हैदराबाद से वापस आते हुए मेरे फ़ोन में एसएमएस की बाढ़ आ गई थी। पढ़ा तो पता चला कि parveen babi की मौत हो चुकी है। वो अपने अपार्टमेंट में मरी हुई मिली थी। मेरे लिए यकीन करना मुश्किल था। मुझे पता चला कि उसकी डेड बॉडी कूपर अस्पताल में है और कोई रिश्तेदार उसे क्लेम करने नहीं पहुंचा। मैंने उसकी जिम्मेदारी ली। वो मेरी कामयाबी का कारण थी। उससे अलग होने के बाद ही मैंने फिल्म अर्थ बनाई और कामयाबी हासिल की। जब 23 जनवरी को उसे दफनाया जा रहा था तब मुझे लगा कि मैं इसके बिना क्या होता। उसने मेरे अस्तित्व को अर्थ दिया। आज parveen babi की मौत के 18 सालों बाद भी उनका जुहू स्थित फ्लैट खाली है, जहां उनका शव मिला था। इस फ्लैट की कीमत 15 करोड़ रुपए है और किराया 4 लाख रुपए। 2014 में एक शख्स ने ये फ्लैट किराए पर लिया जरूर था, लेकिन कमर्शियल इस्तेमाल करने पर उसे फ्लैट से निकाल दिया गया। इसके बाद से ही कोई उस फ्लैट में नहीं रहना चाहता। ई टाइम्स की एक रिपोर्ट के अनुसार लोग उस घर में रहने से डरते हैं। कुछ लोग फ्लैट देखने आते जरूर हैं, लेकिन जैसे ही उन्हें पता चलता है कि ये फ्लैट परवीन का है और यहीं उनकी मौत हुई है, तो वो डर जाते हैं। ये फ्लैट आज भी खाली है। आपसे उम्मीद है कि आपको हमारे द्वारा साझा की गई जानकारी अच्छी लगी होगी। हमारी आपसे अपेक्षा है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और हमें और नई जानकारी साझा करने में मदद करेंगे। इस सफ़र में आपका भरपूर सहयोग मिल रहा है। ये सफ़र यूं ही जारी रहेगा, इसके लिए हमें आपका सहयोग की ज़रूरत हमेशा रहेगी। आपको करना बस इतना है कि यूट्यूब देखते देखते हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक का बटन दबाकर कमेंट करें ताकि हम और नई जानकारियों को आप तक ला सकें।